हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में डेली एक लेटेस्ट वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की हुई सारी वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। जाने मार्च में जन्मे लोगों के लिए कैसा रहेगा साल 2018। भविष्यफल 2018 के अनुसार यह साल आपके लिए अच्छा रहने वाला है। इस साल आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में कई सकारात्मक बदलाव होंगे जो आपके आने वाले कल को और भी सुनहरा बना सकते हैं। इस साल आप सकारात्मक ऊर्जा से भरे रहेंगे और अपनी मेहनत से सभी क्षेत्र में सफलताएं पाएंगे। इस साल आपका प्रेम जीवन भी शानदार रहने वाला है। इसके साथ ही आपको अपने पार्टनर के साथ रोमांटिक पल बिताने का मौका मिलेगा। आज हम आपको बताएंगे कि मार्च माह में जन्मे लोगों के लिए साल 2018 कैसा रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मार्च महीने में जन्मे लोगों के lucky number, lucky colour, lucky day और लकी स्टोन के बारे में। लकी नंबर तीन, सात और नौ, लकी कलर ग्रीन, येलो और pink, lucky day Sunday, Monday और सैटरडे, लकी स्टोन एमेथिस्ट। अब बात करते हैं मार्च माह में जन्मे लोगों के स्वभाव के बारे में। मार्च में जन्मे लोग बहुत ही आकर्षक और मिलनसार होते हैं। इन लोगों को पार्टी करना और घूमना काफी पसंद होता है और इसके साथ ही इनका फ्रेंड सर्कल भी काफी बड़ा होता है। ये लोग जितने आकर्षक होते हैं उतने ही क्रिएटिव भी। इन लोगों को खुशी तभी मिलती है जब सब खुश होते हैं। मार्च में जन्मे अधिकतर लोग थोड़े बातूनी किस्म के होते हैं, हालांकि इनका बोलना सभी को भाता है। लाइफ पार्टनर के रूप में ये लोग सबसे ज्यादा भाग्यशाली सिद्ध होते हैं। इन लोगों की लाइफ में प्यार शब्द बहुत ही मायने रखता है। ये जिससे प्यार करते हैं उन्हें पाने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। अब बात करते हैं साल 2018 में मार्च माह में जन्मे लोगों की शिक्षा और करियर के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार यह साल स्टूडेंट्स के लिए बेहतरीन रहने वाला है। इस साल पढ़ाई लिखाई में आपका प्रदर्शन काफी अच्छा रहेगा और इसके साथ ही इस अवधि में आपका ध्यान पढ़ाई की ओर पहले से अधिक रहेगा। इस साल आपको सलाह दी जाती है कि अपनी रुचि के क्षेत्र की पढ़ाई करें, क्योंकि इससे आपके सफल होने के चांस कई गुना बढ़ जाएंगे। अगर आप सरकारी नौकरी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो अपनी तैयारी को और अधिक समय दें, क्योंकि इस साल आपकी मेहनत जरूर रंग लाएगी। इंजीनियरिंग, चित्रकला, मनोविज्ञान और मैनेजमेंट से जुड़े छात्रों को भी इस साल सफलता मिलने के पूर्ण योग बन रहे हैं। अब बात करते हैं साल 2018 में मार्च माह में जन्मे लोगों के प्रेम और विवाह के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार यह साल आपके लिए प्रेम और वैवाहिक मामलों में बहुत ही खूबसूरत रहने वाला है। इस साल आप अपने पार्टनर को किसी रोमांटिक जगह की सैर पर लेकर जा सकते हैं और अपने पार्टनर को खुश करने के लिए कोई महंगा गिफ्ट खरीद सकते हैं। मार्च माह में जन्मे वे जातक जिनकी शादी की उम्र हो चली है तो तैयारी कर लीजिए, क्योंकि इस साल आपके घर में मांगलिक कार्य संपन्न होने की अपार संभावना है। मार्च माह में जन्मे महिला और पुरुष दोनों को ही अपने पार्टनर के साथ खूबसूरत समय व्यतीत करने का मौका मिलेगा। अगर आप अपने प्यार के बंधन को शादी में बांधना चाहते हैं तो भी यह समय इसके लिए अनुकूल है। अगर आप अभी सिंगल हैं और साथी की तलाश में हैं तो आपकी यह ख्वाहिश इस साल पूरी हो सकती है। अब बात करते हैं मार्च माह में जन्मे लोगों के लिए साल 2018 में उनकी नौकरी और व्यवसाय के बारे में। भविष्यफल के अनुसार अगर आप नौकरी पेशा हैं तो इस साल आपको कार्य क्षेत्र पर सुखद परिणाम प्राप्त होंगे। इस साल कार्य स्थल पर आपके सीनियर्स आपके काम की तारीफ करेंगे और आपके सहकर्मी आपके आत्मविश्वास को बढ़ाएँगे। इसके साथ ही सैलरी में भी निश्चित ही वृद्धि होगी। इस साल करियर के मामले में कुछ महत्वपूर्ण सकारात्मक बदलाव होंगे। अगर आप अपना बिजनेस करते हैं तो भी यह साल आपके लिए शुभ रहने वाला है। इस साल व्यवसाय में विस्तार होने के योग बन रहे हैं। ध्यान रखें कि कोई भी बड़ा निवेश करने से पहले अनुभवी व्यक्तियों की सलाह जरूर लें और सोच समझकर ही पैसे लगाएं। अब बात करते हैं साल 2018 में मार्च माह में जन्मे लोगों की आर्थिक स्थिति के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार इस साल आपकी आर्थिक स्थिति बढ़िया रहने वाली है। इस साल आय के कुछ नए स्रोत सामने आएंगे जिससे आप पैसा बचाने में भी सफल रहेंगे। याद रखिए, आपकी आज की सेविंग आपके फ्यूचर में बहुत काम आ सकती है। इस साल वाहन या फिर जमीन जायदाद खरीदने के योग बन रहे हैं। कुल मिलाकर आर्थिक स्थिति पर यह साल आपके लिए शुभ रहने वाला है। अब बात करते हैं साल 2018 में मार्च माह में जन्मे लोगों के पारिवारिक जीवन के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार पारिवारिक स्तर पर यह साल आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। हालांकि इस साल आप अपनी व्यस्त दिनचर्या के कारण परिवार के साथ ज्यादा समय व्यतीत नहीं कर पाएंगे। साल के मध्य भाग में परिवार के साथ लंबी यात्रा के योग बन रहे हैं। यह यात्रा धार्मिक स्थल की भी हो सकती है। इस साल जीवन साथी का पूरा साथ मिलेगा और साथ ही परिवार में किसी शुभ कार्य का आयोजन भी हो सकता है। इस साल आपके लिए खुशखबरी यह है कि इस साल आपके पार्टनर को कोई बड़ी सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। पार्टनर का साथ दे और उनके लक्ष्य को प्राप्त करने में उनकी मदद करें। कुल मिलाकर पारिवारिक स्तर पर भी यह साल आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। अब बात करते हैं साल 2018 में मार्च में जन्मे लोगों के स्वास्थ्य के बारे में। सेहत की बात करें तो यह साल आपके लिए मिला जुला रहने वाला है। इस साल आपको अपनी सेहत का ध्यान रखने की आवश्यकता है। अपने खान पान पर विशेष ध्यान दें और इसके साथ ही रोजाना योग, व्यायाम और ध्यान भी करें। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।